मुंबई में बाबा सिद्दीकी की हत्या के तार जहां यूपी के शूटरों से जुड़े हैं, वहीं ये पूरा मामला महाराष्ट्र पुलिस के लिए भी बड़ी चुनौती बन गया था। लेकिन UP STF ने शूटरों को पकड़कर और सबूत सामने रखकर एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। इस मामले में हमारे संवाददाता अभिषेक सिंह ने ADG law and order Amitabh Yash से खास बातचीत की है। उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनिए।
मुंबई में बाबा सिद्दीकी की हत्या के तार Uttar Pradesh से जुड़े और फिर तमाम तरीके की टीम्स यहां पर काम करती रहीं। आखिरकार UP STF ने उन Shooters को पकड़ लिया है जिन्होंने ये पूरी घटना को अंजाम दिया। लॉरेंस बिश्नोई से कैसे तार जुड़े थे, इस पूरी बातचीत को करने के लिए हमारे साथ खासतौर पर जुड़े हैं Uttar Pradesh पुलिस के एडीजी लॉ एंड ऑर्डर और एसटीएफ चीफ भी अमिताभ यश साहब। सर, कितने बड़ा चैलेंज था और जब मुंबई पुलिस या महाराष्ट्र पुलिस आप लोगों से कांटेक्ट कर रही थी उनके लिए भी बहुत बड़ा चैलेंज था और कहीं ना कहीं UP Police ने एक बहुत बड़ी भूमिका इस पूरे मामले में, जो पूरे देश के लिए बहुत बड़ी बात हो गई थी, इंटरनेशनल गैंग्स इन्वॉल्व थी, गोल्डी बरार, लॉरेंस बिश्नोई का नाम आ रहा था, और किस तरह से इसका पटाक्षेप हुआ, कितनी मेहनत थी और किस तरह इस चैलेंज को पूरा किया गया। सर,
मुंबई पुलिस ने इस घटना के होने के बाद Uttar Pradesh पुलिस से संपर्क किया था और ये जानकारी प्राप्त हुई थी कि कुछ शूटर या कुछ लोग जो इस घटना में इन्वॉल्व हैं वो बहराइच के रहने वाले हैं। इसमें फिर लगातार उक्त अपराधियों की निगरानी की जा रही थी, उनके बारे में साक्ष्य संकलन और इंटेलिजेंस कलेक्शन किया जा रहा था और मुंबई पुलिस भी लगातार हमसे संपर्क में थी और उनकी टीम भी Uttar Pradesh में कैंप कर रही थी। इन्हीं प्रयासों का नतीजा हुआ कि इस घटना में जो मुख्य शूटर था शिवा और शिव गौतम, ये बहराइच ज़िले से इसको गिरफ्तार करने में UP STF की टीम और Mumbai Crime Branch की टीम को एक जॉइंट ऑपरेशन में सफलता मिली। इससे कई अहम जानकारियां हासिल हुई, इससे पूछताछ हुई लगातार और ये पता चला कि मुख्य शूटर शिवा और धर्मराज कश्यप, ये जो दूसरा शूटर है जो पूर्व में ही गिरफ्तार किया जा चुका है, वो दोनों एक ही गांव के थे। इनसे Shubham Lonkar नामक एक व्यक्ति ने, जो इनकी दुकान के बगल में स्क्रैप का दुकान करता था, उसने संपर्क किया था और स्नैपचैट पर इनकी बात अनमोल से कराई थी। अनमोल लॉरेंस बिश्नोई का भाई है और इसी बातचीत में इस हत्या की प्लानिंग की गई थी। इस प्रकरण में जो लॉजिस्टिक्स है वो यासीन अख्तर, जो जालंधर का रहने वाला बताया जाता है, और अनमोल ने प्रोवाइड कराया था, जिसमें असलहे और साथ ही जो मृतक है उसकी लोकेशन, अन्य सपोर्ट भी इन लोगों ने उपलब्ध कराया था। इसमें अग्रिम जांच जो है मुंबई पुलिस द्वारा की जा रही है, उनके द्वारा अग्रिम कार्रवाई की जाएगी और पूरे घटना का के बारे में अनुसंधान उन्हीं के द्वारा किया जा रहा है।
सर, एसटीएफ को बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। लॉरेंस Bishnoi Gang के इसी तरह के कम उम्र के Shooters जिनका कोई बहुत बड़ा क्रिमिनल बैकग्राउंड नहीं होता, ऐसे लोगों को चुनते हैं और Uttar Pradesh कहीं ना कहीं की टारगेट में से रहा है सर। इससे पहले भी लॉरेंस Bishnoi Gang के कुछ Shooters किस तरह से कहीं घटना या इन्वॉल्वमेंट की बातें पहले भी आई हैं सर, तो इसको लेकर भी एसटीएफ कुछ अपने इंटरनली जाँच शुरू कर रही है।
ये चूँकि Uttar Pradesh के बहुत से इलाके पिछड़े रहे हैं और यहाँ के लोग बाहर जाकर काम करते हैं और काफ़ी कम स्किल वाले होते हैं, तो इनको अपराधियों द्वारा ट्रैप करके यूज़ करना और फिर उनको डिस्कार्ड करना बहुत आसान होता है। ये चीज़ पहले मुंबई के माफिया भी इसी का इस्तेमाल किया करते थे और पूर्वांचल से के कई ज़िलों से ऐसे लोग जो महाराष्ट्र में जाकर काम करते थे उनसे उन्हें अपराध के लिए इस्तेमाल किया जाता था। अभी भी ये समस्या है, लेकिन अब अन्य स्टेट की पुलिस और Uttar Pradesh पुलिस की का कोऑपरेशन बहुत अच्छा है और कोई भी इंफॉर्मेशन किसी भी प्रदेश से अगर प्राप्त होती है तो यहाँ हम अपनी स्पेशल यूनिट्स और जनपदीय पुलिस दोनों को लगाते हैं कार्य के लिए, और यही कारण है कि इस प्रकार की घटनाओं में सफलता रिलेटिवली आसानी से मिलती है।
बिल्कुल, देखिए हमारे साथ एसटीएफ चीफ हैं जो बता रहे हैं कि कैसे ये कम उम्र के जो लड़के हैं या फिर इस तरह के लोग जो बहुत स्किल्ड नहीं होते उन्हें किस तरह ब्रेन वॉश करके इस तरह के जो गैंग्स हैं वो इस्तेमाल करते हैं, जैसा कुछ लॉरेंस बिश्नोई कह रहा था। सर बता रहे हैं कि किस तरह से इस पूरे मामले में जांच चल रही है और मुंबई पुलिस आगे और भी विवेचना करेगी। कैमरामैन दीपक के साथ अभिषेक सिंह, India News, लखनऊ।